I just wanna know if I should keep your number.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए class Xth की जो क्षितिज की बुक है चैप्टर नंबर फर्स्ट, जिसका नाम है soordas ke pad, उसका मैंने पार्ट 1 अपलोड कर दिया है और ये उसी का पार्ट 2nd है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और मन की मन ही मांझ रही, मांझ का अर्थ होता है अंदर। गोपियाँ यहाँ पर कह रही हैं कि हमारे प्रेम की भावना तो हमारे मन के अंदर ही रह गई। कहिए जाई कौन पे उद्धव, ना ही ना ही परत कहीं। अब उद्धव तुम ही बताओ, हम अपने मन की बात अब किससे कहें। अवधि आधार आस आवन की, तन मन बिथा सही। अवधि का अर्थ होता है समय, बिथा का मतलब होता है दुख दर्द। फिर गोपियाँ कह रही हैं कि हम इतने ज़्यादा समय से यही आशा, यही आस में जी रहे थे कि, यही अभिलाषा में जी रहे थे कि जल्द ही श्री कृष्ण आएंगे, इसी के कारण हम, हम बहुत सारे दुख दर्द भी सह रहे थे। अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी बिरहिनी बिराह दही। संदेशनी का अर्थ होता है संदेश, बिरहिनी, बिरहिनी बिराह दही का अर्थ होता है इंतज़ार की आग में जल रही। फिर गोपियाँ कह रही हैं कि तुम ये कैसे संदेश, उद्धव तुम ये कैसे संदेश लेकर आ गए हो, तुम्हारा ये संदेश सुनकर तो और भी ज़्यादा इंतज़ार की आग में जल रही हैं हम। चाहती हुती गुहारी जितही तै उत्तै धार बही। गुहारी का अर्थ होता है रक्षा के लिए पुकारना। फिर गोपियाँ उद्धव से कह रही हैं कि जब भी कोई, जब भी कोई भी रक्षा के लिए पुकारता है तो वो अपने रक्षक को पुकारता है, परंतु यहाँ पर तो योग की धारा उल्टी ही बह रही है, हमारे रक्षक ही हमारे दुख का कारण बने हुए हैं। सूरदास अब धीर धैर्य क्यों मर्यादा ना लही। धीर का अर्थ होता है धैर्य, मर्यादा का अर्थ होता है मर्यादा। फिर गोपियाँ कह रही हैं कि सूरदास अब हम इंतज़ार ही क्यों करें जब अब ये आशा ही नहीं रही कि वो आएंगे। तो यहाँ पर हमारा सेकंड जो पोएम थी उसकी EXPLANATION ख़त्म हो गई है एंड आई होप आपको समझ आया होगा। And if you like the video then please share it and don't forget to subscribe my channel. Thanks for watching.